मैं हूँ नफीसा खान स्वागत करती हूँ आपका जीवन कोश में दोस्तों बढ़ते वजन या मुटापे से परिशान लोगों के लिए डाइटिंग करना जिम जाना आम बात है वजन कम करने के लिए लोग अपनी डाइट में तरह तरह के बदलाव करते हैं वजन कम करने के लिए लोग अकसर प्रोटीन और फाइबर युक्त खाना खाते हैं ट्रांसवेट और मीठी चीजों से दूर रहते हैं अगर आप ये सारी चीज़े करके ठक चुके हैं तो अब अपनी डाइट में बस एक फल शामिल करके देखें जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पपीते की पपीते के वैसे तो कहीं तरह के फायदे होते हैं लेकिन आज हम बात करेंगे सिर्फ और सर्फ इसके की पपीता किस तरह आपके वजन को कम करने में मदद करता है जी हाँ, पपीते में वो सारे पोशक्तत्व मौजूद होते हैं जो मुटापे को घटाने में मददकार है पपीता एक ऐसा फल है जो पूरे साल हर मौसम में पाया जाता है हर दिन पपीता खाने के कई फायदे हैं पर इसका सबसे बड़ा फायदा है वेक लॉस वजन घटाने के लिए दिये जाने वाले टिप्स में डायटीशिन भी अब हर दिन पपीता खाने की सलाह दे रहे हैं पपीते में कहीं सारे पोशक्तत्व, एंटि ऑक्सिडेंट, जरूरी मिनरल्स और कहीं तरह के विटमिन पाय जाते हैं पपीता डायजेशन सही रखने के साथ साथ बॉड़ी को भी डिटॉक्स करता है इसे खाने से लीवर से जुड़ी बीमारियां दूर होती हैं जो लोग वजन बढ़ने की वज़ा से कैलोरी से परहेस करते हैं उनके लिए पपीता एक अच्छा आप्शन है पपीता वजन खटाने के साथ बहुत कम मात्रा में आपको कैलोरी देता है 100 ग्राम पपीते में 43 से जादा कैलोरी नहीं पाई जाती अब आपको बताएंगे कि वजन को कैसे कम करता है पपीता अक्सर वजन कम करने के लिए हमें ऐसी डायेट फॉलो करनी होती है जिसमें फैट और कैलोरी कम हो और जिसमें धेर सारा फाइबर भी हो पपीता इन सारे गुणों से भरपूर है पपीता खाने से भूख कम लगती है जिससे आपके शरीर में कैलोरी की मातरा कम होती है और वजन कम होने लगता है पपीता शरीर में प्रोटीन की कमी को पूरा करता है पेट की चर्बी घटाने के लिए प्रोटीन युगत खाने की जरूरत होती है पपीते में पपेन पाया जाता है जो एक पाचक एंजाइम होता है और ये प्रोटीन को पचाने में काफी अच्छी तरह से मदद करता है जिने पेट में low acid की दिक्कत हो पपीता उनके लिए भी काफी कारगर होता है अगर आपको inflammation की दिक्कत है तो आपको वजन घटाने में दिक्कत आ सकती है पपीटे में पाया जाने वाला antioxidant शरीर में सूजन और जलन की समस्या को दूर करने के साथ पेट की चर्वी भी कम करता है अब बात करेंगे कि पपीटा digestion में किस तरह से अच्छा होता है देशल पपीटे में पाया जाने वाला काईमो पपाइन पाचन को ठीक कर कब्ज से लड़ने में मदद करता है आपका पाचन तंत्र जितना ही ठीक होगा आपका वजन उतनी ही तेजी से घटेगा अब बात करेंगे कि वजन खटाने के लिए आपको पपीता कैसे खाना है अगर आप जल्दी वजन कम करना चाहते हैं तो नाशते में पपीता खाएं इसके अलावा लंच और डिनर के बीच इसे मिड मील स्नैक के तौर पर भी आप खा सकते हैं तो ये थी जानकारी कि पपीता आपके वजन को कैसे कम करता है और किस तरह कंट्रोल करता है उम्मीद है कि दिगर ये खास जानकारी आपके बेहत कामाएगी पपीते के दूसरे और भी कहीं तरह के जो फायदे होते हैं उसके बारे में भी हम फिर कभी एक विस्तार से वीडियो जरूर लाएंगे और उसके फायदों से आपको रूबरू करवाएंगे लेकिन आज के वीडियो में पस इतना ही